राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश के निदेशक महोदय के दिनांक 13 अक्टूबर 2020 के पत्र के क्रम में, जो कि समस्त जनपदों के प्राचार्य जिला शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान और समस्त जनपदों के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को लिखा गया था। यह पत्र ऑनलाइन निष्ठा प्रशिक्षण के संबंध में है। आप देख सकते हैं इस पत्र का विषय है समग्र शिक्षा की वार्षिक कार्य योजना एवं बजट 2020-21 के अंतर्गत ऑनलाइन निष्ठा प्रशिक्षण के आयोजन के संबंध में। अर्थात समग्र शिक्षा की जो वार्षिक कार्य योजना है उसके बजट 2020-21 के अंतर्गत ऑनलाइन निष्ठा प्रशिक्षण का आयोजन किया जाना है। इस पत्र में आगे लिखा गया है कि महोदय, आप अवगत हैं कि निष्ठा कार्यक्रम का संचालन ऑनलाइन माध्यम से किया जाना है। एनसीईआरटी द्वारा प्रेषित गाइडलाइन के अनुसार यह प्रशिक्षण 16 अक्टूबर 2020 से प्रारंभ किया जाना है। दीक्षा पोर्टल पर आयोजित होने वाले निष्ठा प्रशिक्षण से संबंधित निर्देश निम्नवत हैं। देखिए, पत्र के अनुसार एनसीईआरटी की गाइडलाइन के अनुसार उत्तर प्रदेश के सभी परिषदीय विद्यालयों के अध्यापकों का 16 अक्टूबर 2020 से दीक्षा पोर्टल पर निष्ठा प्रशिक्षण का आयोजन किया जाना है, जिसके संबंध में कुछ निर्देश हैं जो निम्नवत हैं। निर्देशों के क्रम में जो पहला निर्देश है वो ये है कि प्रशिक्षण में प्रतिभाग करने वाले सभी शिक्षकों का दीक्षा पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है। दिनांक 15 अक्टूबर 2020 तक सभी शिक्षकों का रजिस्ट्रेशन कराना सुनिश्चित किया जाए। देखिए, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का मतलब ये है कि सभी शिक्षकों का मानव संपदा आईडी दीक्षा पोर्टल के साथ में मर्ज होना चाहिए और इसके लिए निर्देश है कि 15 अक्टूबर 2020 तक सभी शिक्षकों का रजिस्ट्रेशन सुनिश्चित हो जाना चाहिए। इसमें दूसरा निर्देश है कि जिला स्तर पर विकास खंडवार पूर्व के प्रशिक्षण में शेष रह गए शिक्षकों की सूची तैयार की जाए तथा संबंधित शिक्षकों को निष्ठा प्रशिक्षण से जोड़ने हेतु संसूचित किया जाए एवं लगातार इनका अनुसरण किया जाए। देखिए, दीक्षा पोर्टल पर जो पहले से प्रशिक्षण हो चुके हैं उसके लिए निर्देश है कि जिन अध्यापकों ने इन प्रशिक्षणों को प्राप्त नहीं किया है उनकी विकास खंडवार सूची बनाई जाए, उन्हें इस नए प्रशिक्षण से जोड़कर उनका लगातार अनुसरण किया जाए। इसमें तीसरा निर्देश है कि यह प्रशिक्षण डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से संचालित होगा, अतएव पूर्व में प्रशिक्षित शिक्षकों को भी पुनः इससे जोड़ते हुए प्रशिक्षण हेतु प्रोत्साहित किया जाए। देखिए, जैसा कि आपको पता है कि निष्ठा प्रशिक्षण ऑफलाइन बीआरसी पर हो चुका है, लेकिन ये जो प्रशिक्षण है ये ऑनलाइन होना है, तो इसके लिए निर्देश है कि सभी शिक्षकों को ऑनलाइन भी इस प्रशिक्षण को प्राप्त करना है। इसमें चौथा निर्देश है कि निष्ठा मॉड्यूल ऑब्लिक कोर्स के ऑनलाइन संस्करण के अतिरिक्त मॉड्यूल को भी जोड़ा गया है, जो कि पूर्व प्रशिक्षित शिक्षकों के लिए भी लाभप्रद होगा। देखिए, चौथे पॉइंट के अनुसार जो निष्ठा प्रशिक्षण का ऑनलाइन संस्करण है उसमें मॉड्यूल को भी जोड़ा गया है, जैसे ये जो प्रशिक्षण है वो शिक्षकों के लिए लाभप्रद होगा। इसमें पांचवा निर्देश है कि शिक्षक द्वारा एक कोर्स पूरा किए जाने पर उस कोर्स का प्रमाण पत्र डिजिटल रूप में प्राप्त होगा एवं कुल 18 कोर्स ऑब्लिक मॉड्यूल का प्रशिक्षण पूर्ण करने पर शिक्षकों को एक विशेष प्रमाण पत्र प्राप्त होगा। देखिए, जैसे आपने पूर्व में दीक्षा पोर्टल पर बच्चों का पढ़ने से परिचय, उपचारात्मक शिक्षण जैसे प्रशिक्षण प्राप्त किए हैं, तो जिस तरह से उनका प्रमाण पत्र आपको मिलता था, ठीक उसी तरह से इस प्रशिक्षण का प्रमाण पत्र भी आपको मिलेगा।
इस प्रशिक्षण में जितने कोर्स हैं, जब आप उसे कंप्लीट कर लेंगे तो उसका एक प्रमाण पत्र आपको प्राप्त होगा और जब आप टोटल 18 कोर्स या मॉड्यूल को कंप्लीट करेंगे तो उसका एक स्पेशल प्रमाण पत्र आपको मिलेगा। इसमें छठा पॉइंट है, देखिए इस पॉइंट को आप लोग ढंग से समझिएगा कि दीक्षा पोर्टल पर प्रशिक्षण हेतु प्रत्येक पंद्रह दिनों के लिए तीन मॉड्यूल उपलब्ध होंगे। देखिए हमने आपको ऊपर बताया था कि इस प्रशिक्षण में आपको टोटल 18 मॉड्यूल या 18 कोर्सों का प्रशिक्षण दिया जाएगा। अब देखिए ये दिया कैसे जाएगा, यहाँ पर लिखा हुआ था कि दीक्षा पोर्टल पर प्रशिक्षण हेतु 15 दिनों के लिए तीन मॉड्यूल उपलब्ध होंगे, यानी कि हर पाँच दिन में आपको एक मॉड्यूल कवर करना है। तो अगर आप पाँच दिन में एक मॉड्यूल को कवर करते हैं तो पंद्रह दिन में आप टोटल तीन मॉड्यूल्स को कवर कर लेंगे। इसमें आगे लिखा है कि शिक्षकों को उक्त तीन मॉड्यूल का प्रशिक्षण निर्धारित पंद्रह दिनों के अंदर पूर्ण करना होगा, कि जो भी तीन मॉड्यूल पंद्रह दिनों के लिए निर्धारित हैं आपको उसे पंद्रह दिन में ही कंप्लीट करना है। निर्धारित समय के तत्काल बाद तीन नए मॉड्यूल उपलब्ध होंगे तथा पुनः इसके लिए पंद्रह दिन का समय निर्धारित होगा। जब आप इन तीन मॉड्यूल्स को पंद्रह दिन में कंप्लीट कर लेंगे तो फिर अगले पंद्रह दिन के लिए आपको तीन मॉड्यूल और दिए जाएंगे। इसमें आगे लिखा है कि पंद्रह दिन के उपरांत कोर्स के उपलब्ध न होने की संभावना रहेगी, अतएव शिक्षकों को निर्धारित समय सीमा के अंतर्गत ही संबंधित तीन मॉड्यूल को पूर्ण करना उचित होगा। कि जो तीन मॉड्यूल पंद्रह दिन के लिए निर्धारित हैं, जो समय सीमा बांधी गई है, उसके बाद अगर आप इस प्रशिक्षण को या इन तीनों मॉड्यूल्स का कोर्स कंप्लीट करना चाहेंगे तो ऐसा नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपको निर्देशित किया जाता है कि आप उक्त पंद्रह दिनों के अंदर ही निर्धारित तीन मॉड्यूलों को कंप्लीट कर लीजिए। इसमें जो सातवां पॉइंट है वो ये है कि एक मॉड्यूल को पूर्ण करने में औसतन तीन से चार घंटे का समय लगेगा, संभावित है। देखिए क्या है कि जब आप एक मॉड्यूल को कंप्लीट करेंगे तो उसको कंप्लीट करने में आपको तीन से चार घंटे का समय लगेगा। अतः शिक्षकों को समय सीमा का ध्यान रखते हुए अपनी योजना बनाते हुए निर्धारित समय में प्रशिक्षण पूर्ण करना उचित होगा। तो आप अपना एक शेड्यूल बना लीजिए कि किस टाइम पे आप फ्री होते हैं, तो उन तीन और चार घंटों में आप जो मॉड्यूल है उसे कंप्लीट कर लीजिए। इसमें अंतिम आठवां पॉइंट है कि यह प्रशिक्षण कार्यक्रम दिनांक 16 अक्टूबर 2020 से शिक्षकों के लिए उपलब्ध होगा। मॉड्यूल वार प्रशिक्षण कैलेंडर इस सत्र के साथ में संलग्न है। देखिए ये जो प्रशिक्षण है वो दीक्षा पोर्टल पर 16 अक्टूबर 2020 से शुरू हो जाएगा और इस प्रशिक्षण का जो कैलेंडर है वो इस पत्र के साथ में संलग्न किया गया है। अभी उसके बारे में आपको बताते हैं। उक्त के दृष्टिगत मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि परिषद कार्यालय के पत्रांक दिनांक 1 अक्टूबर 2020 के दिए गए निर्देश एवं पत्र के साथ संलग्न समय सारणी के अनुरूप निष्ठा प्रशिक्षण समयानुंतर्गत पूर्ण करना सुनिश्चित करने का कष्ट करें। देखिए ये जो निष्ठा प्रशिक्षण का जो कैलेंडर है वो इस प्रकार है। इसमें देखिए ऊपर लिखा है कि ऑनलाइन निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम समय सारणी। इसमें सबसे पहला जो कॉलम है वो कोर्स की अवधि है, दूसरा कोर्स का नाम है और जो अंतिम कॉलम है वो है कोर्स का विवरण। तो देखिए सबसे पहले वाले कॉलम में जो सबसे पहले प्रशिक्षण की अवधि है वो है 16 अक्टूबर से 30 अक्टूबर तक। इसमें तीन कोर्स चलेंगे। उसके ठीक सामने कोर्स का नाम वाले कॉलम में कोर्स वन, कोर्स टू और कोर्स थ्री है। कोर्स का विवरण अंतिम में है। जो सबसे पहला कोर्स है वो है पाठ्यचर्या एवं समावेशी शिक्षा। इसमें जो दूसरा कोर्स है वो है स्वस्थ विद्यालय पर्यावरण बनाने के लिए व्यक्तिगत सामाजिक योग्यता का विकास, और जो तीसरा कोर्स है वो है विद्यालय में स्वास्थ्य एवं कल्याण। तो इसी तरह से देखिए, जो पहला पंद्रह दिन है वो सोलह से तीस है। इसके बाद जो पंद्रह दिन होगा, जिसमें अलग जो तीन कोर्सेज पूरे कंप्लीट होंगे, वो होगा एक नवंबर से पंद्रह नवंबर तक। तो इसी तरह आप इस कैलेंडर में सबसे नीचे देख सकते हैं कि जो अंतिम पंद्रह दिन होगा, जिसमें अंतिम तीन कोर्स कंप्लीट होंगे, वो होगा एक जनवरी से पंद्रह जनवरी तक। यानी कि जो हमारा ये प्रशिक्षण है वो सोलह अक्टूबर से स्टार्ट होकर पंद्रह जनवरी को ख़त्म होगा। तो इस निष्ठा प्रशिक्षण को प्राप्त करने के लिए आप तैयार हो जाइए। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से इस प्रशिक्षण से संबंधित जो भी जानकारी आप लोगों को दी गई वो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि विभाग से संबंधित जो और भी सूचनाएँ हैं वो आपको समय से मिलती रहें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।